हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ पुरानी दिल्ली की मशहूर चाट की रेसिपी शेयर करूंगी। चाट तो आपने बहुत से तरह की खाई होंगी, पर आज मैं आपको kachalu ki chaat banane की recipe बताऊंगी। ये चाट पुरानी दिल्ली में बहुत ही फेमस है और ये चाट अक्सर पुरानी दिल्ली में आपको मिल ही जाएगी। मैं ये kachalu मसूरी से लेके आई हूँ। मैं मसूरी घूमने गई थी तो वहाँ पर मुझे ये kachalu मिल गए थे। ये बहुत ही फ्रेश kachalu थे तो मैंने इन्हें ले लिया। और अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसकी चटपटी और टेस्टी चाट हम कैसे बनाएंगे। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। उसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है kachalu. इस kachalu को मैंने धोकर रख लिया था और देखिए अब kachalu को हम उबाल लेंगे। यहाँ पर ये मैंने एक किलो से ज़्यादा kachalu लिया है, पर हम इन सभी कचालुओं को नहीं उबालेंगे। मैं इसमें से एक kachalu लूँगी और मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाला है और मैं इसके अंदर ये करीब आधा किलो का kachalu है तो मैं इसके अंदर इसे डाल दूँगी। और इसके अंदर अब मैंने आधा छोटे चम्मच नमक डाला है और उसके बाद कुकर का ढक्कन बंद कर कर अब हम इसको गैस पर रखेंगे और हम इसको आठ से दस सीटी आने तक उबाल लेंगे। और चलिए तब तक हम दूसरी तैयारी शुरू कर लेते हैं जब तक हमारे kachalu उबल रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने गैस पर एक तवा रख लिया है, उसको अच्छे से पहले गरम कर लिया था। उसके ऊपर अब मैंने आधा चम्मच जीरा डाला है। जीरे को हम बस थोड़ा सा ही भून लेंगे। जैसे ही इसकी एक अच्छी सी स्मेल आने लग जाएगी उसके बाद हम इसके अंदर अजवाइन डालेंगे। इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को हमें इस चाट के अंदर ज़रूर डालना है क्योंकि इसी से हमारी चाट के अंदर एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो देखिए मैंने आधा चम्मच जीरा डालने के बाद अब इसके अंदर आधा चम्मच अजवाइन भी डाल लिया है। जितनी क्वांटिटी मैंने जीरे की ली थी उतनी ही क्वांटिटी मैंने अजवाइन की ली है। इसको अब मैं बस एक मिनट हल्की आंच पर भून लूँगी और इसकी बस एक हल्की सी खुशबू आने के बाद मैं गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूंगी। और देखिए अब जीरा और अजवाइन थोड़ा ठंडा हो गया है तो इसको मैं एक कुटनी के अंदर डालकर कूट लूँगी। हमें इसे मिक्सी में नहीं पीसना। अगर हम इसे इसी तरह कुटनी में पीसकर यूज़ करेंगे तो इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और हमें ये मसाला थोड़ा दरदरा चाहिए तो हम इसे कुटनी के अंदर ही पीस लेंगे। बस हमें थोड़ी देर ही इसे कूटना है और देखिए कितना अच्छा सा दरदरा सा इसका पाउडर तैयार हो गया है। देखिए इसी तरह का पाउडर हमें चाहिए। तो चलिए अब हमारा पाउडर जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है और हमारा kachalu भी बिल्कुल उबल चुका है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे दस सीटियाँ लगा ली थी और अब मैं इसे एक चक्कू की सहायता से आराम से छील लूँगी। ये बहुत गर्म है, अगर आपके पास समय हो तो आप इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद छील सकते हैं। तो देखिए इसको मैं आराम से चक्कू की सहायता से पूरा छील लूँगी।
और देखिए, अब मैंने पूरा kachalu छिल लिया है और एक बड़े बर्तन में अब मैं इसके पीसेस कर लूँगी। मैं यहाँ पर पतले पतले पीसेस कर रही हूँ, आप भी इसके पतले पतले ही पीसेस कीजिएगा, क्योंकि पतले पीसेस होते हैं तो इसके अंदर सारा मसाला आराम से कोट हो जाता है। और देखिए, मैंने सभी के सभी kachalu पतले पतले इसके अंदर काट लिए हैं। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे स्पाइसेस। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसके अंदर ऐड करूँगी इमली का पानी। मैंने थोड़ी सी इमली ले ली थी और उसको उबलते हुए पानी में थोड़ी देर रख दिया था और जब वो थोड़ी सॉफ्ट हो गई तब मैंने उसका पानी पानी अलग निकाल लिया। तो देखिए, इमली के पानी डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे नींबू। तो यहाँ पर मैं एक नींबू का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो अपने स्वाद के अनुसार नींबू और इमली के पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो नींबू डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे मिंट लीव्स। मिंट लीव्स का फ्लेवर भी इसके अंदर बहुत अच्छा आता है और kachalu थोड़ा हैवी होता है तो मिंट लीव्स डालने से उसकी हैवीनेस थोड़ी कम हो जाती है। मिंट लीव्स डालने के बाद अब मैंने इसके अंदर डाला है थोड़ा सा हरा धनिया। जो भी इंग्रेडिएंट्स मैं डाल रही हूँ वो बिल्कुल बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं, तो आप उन सभी को इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा। यहाँ पर मैंने इसमें डाला है अदरक और मैंने अदरक को कद्दूकस से थोड़ा मोटा-मोटा घिस लिया था। और अदरक डालने के बाद मैंने इसके अंदर वही वाला मसाला डाला है, अजवाइन और जीरे का, जो हमने कूटा था। अब मैं इसके अंदर डालूंगी आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च। ये देगी मिर्च है, इससे कलर ज़्यादा आता है पर ये तीखी उतनी ज़्यादा नहीं होती, तो आप चाहें तो अपने हिसाब से मिर्च की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर डालूंगी थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा काला नमक। काले नमक की क्वांटिटी हमने थोड़ी सी कम रखी है क्योंकि हम दूसरा वाला नमक भी इसके अंदर यूज़ करेंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है आधा छोटे चम्मच नमक और थोड़ा सा चाट मसाला। चाट मसाला डालने के बाद मैं इसके अंदर एक हरी मिर्च काट लूँगी। मैंने यहाँ बारीक बारीक काट कर हरी मिर्च ली है, आप चाहे तो हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच अनार के दाने। अनार के दाने ऑप्शनल हैं, अगर आपको इसके अंदर थोड़ा खट्टा मीठा टेस्ट पसंद है तो आप इसके अंदर अनार के दाने ऐड कर सकते हैं। और अगर मिक्स करते टाइम आपको ये थोड़ा रूखा लगे तो आप इसके अंदर एक से दो चम्मच इमली का पानी और ऐड कर सकते हैं, या फिर आप इसके अंदर नॉर्मल पानी भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए, अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारी चाट बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो आइए अब हम इसे एक कटोरी के अंदर सर्व कर लेते हैं। और यहाँ पर मैं इसको थोड़े से मिंट लीव्स के साथ डेकोरेट कर रही हूँ और उसी के साथ अब मैं यहाँ पर थोड़े से अनार के दाने भी डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अब रेडी हो चुकी है हमारी पुरानी दिल्ली की बिल्कुल चटपटी सी kachalu ki chaat. और आप चाहें तो अब इसके ऊपर एक चम्मच इमली का पानी और डाल सकते हैं, जिससे इसके अंदर थोड़ी सी शाइन आ जाती है।
तो फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे मेरे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिलेंगे। और अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर भी डीएम करके पूछ सकते हैं, मैं आपके मैसेजेस का तुरंत रिप्लाई करूंगी। मैंने और भी बहुत सी रेसिपीज़ चैनल पर शेयर की हुई हैं, आप मेरे चैनल पर जाकर मेरी सभी वीडियोस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो।